नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपके अपने the moral education YouTube channel को। आज हम देखने जा रहे हैं शिक्षक भर्ती में घोटाले का पर्दाफाश हो गया है। ग्वालियर चंबल में एक सौ चौरासी में से छियासठ शिक्षकों के प्रमाण पत्र जाली निकले। प्रमाण पत्र कैसे निकले? फर्जी निकले हैं। देखते हैं संपूर्ण जानकारी। ग्वालियर संभाग शिक्षक भर्ती दिव्यांग प्रमाण पत्र में बड़ा घोटाला सामने आया है। साल दो हज़ार अठारह में हुई परीक्षा में ग्वालियर चंबल संभाग के एक सौ चौरासी युवा दिव्यांग सर्टिफिकेट से मिले आरक्षण के बाद शिक्षक बने थे, पर अब इन एक सौ चौरासी दिव्यांगों के दिव्यांग सर्टिफिकेट की जांच करने पर छियासठ शिक्षकों को प्रमाण पत्र फर्जी निकाल दिए हैं और उन पर केस दर्ज हो गया है। यह स्वास्थ्य विभाग की जांच में सामने आया है। प्रमाण पत्रों पर लगी सील और हस्ताक्षर का मिलान नहीं हो रहा है। इन छियासठ शिक्षकों में पचास प्रतिशत से भी ज़्यादा बहरेपन होने पर दिव्यांगता यह है कि वह दिव्यांगता है, वह दिव्यांग है तो आसानी से पकड़ में नहीं आ रहे हैं। जो बहरेपन का लगाए हुए हैं प्रमाण पत्र, अभी वो आसानी से पकड़ में नहीं आ रहा है, लेकिन सरकार इसके लिए भी कुछ कुछ ना कुछ तरीकी निकालेगी। शिक्षा विभाग के आवेदन पर स्वास्थ्य विभाग की जांच रिपोर्ट के आधार पर शुक्रवार को ग्वालियर के मुरार थाने में छियासठ शिक्षक पर धोखाधड़ी व कूट रचना करने का केस दर्ज हुआ है। कितने पर? छियासठ पर। कहाँ पर? मुरार थाने में। इन सभी शिक्षकों में इन सभी शिक्षकों को तीन से चार महीने पहले ज्वाइनिंग मिली है। इन्हें ज्वाइनिंग भी मिल गई थी। दरअसल वर्ष या साल दो हज़ार अठारह में शासन ने शिक्षक भर्ती निकाली थी, जिसके बाद भर्ती को लेकर विवाद हुआ तो नियुक्ति तत्काल नहीं दी जाएगी, लंबी खींची जाएगी। तीन से चार महीने पहले इनको नियुक्ति दे दी गई। विवाद हुआ था तो इनको नियुक्ति नहीं दी गई थी, लेकिन तीन चार महीने इन्हें नियुक्ति दे दी गई। शिक्षक भर्ती परीक्षा में दिव्यांग कोटे का आरक्षण का फायदा उठाकर काफी संख्या में दिव्यांग चयनित शिक्षक हुए थे। इसको लेकर विवाद शुरू हुआ था। ग्वालियर चंबल संभाग के मुरैना में दो फर्जी दिव्यांग प्रमाण पत्रों के मामले सामने आए थे। इसके बाद लोक शिक्षण संचालनालय ने प्रमाण पत्रों की जांच कराने का फैसला लिया। ग्वालियर चंबल संभाग अंचल के एक सौ चौरासी दिव्यांग प्रमाण पत्रों की जानकारी ग्वालियर भेजी गई थी, जिसमें ग्वालियर के चौरासी और निन्यानवे प्रमाण पत्र अंचल के थे। चौरासी और निन्यानवे इनके। इसके बाद शिक्षा विभाग ने इन प्रमाण पत्रों की जांच के लिए दिव्यांग प्रमाण पत्रों की जांच कराई गई तो स्वास्थ्य विभाग ने रिपोर्ट दी, जिसमें छियासठ प्रमाण पत्रों का ही रिकॉर्ड नहीं है। छियासठ प्रमाण पत्रों का रिकॉर्ड नहीं है। इन पर जो साइन और सील लगे हैं, उनका भी मिलान नहीं हो सका है। इसके बाद शिक्षा विभाग मुरार ऑफिस से कनिष्ठ लेखा परीक्षक प्रदीप वाजपेयी ने एक लिखित आवेदन ग्वालियर के मुरार थाने में दिया था। इस पर जांच करने के बाद इसमें छियासठ शिक्षकों पर फर्जी प्रमाण पत्र का उपयोग कर शिक्षक भर्ती नियुक्ति लेने वाले धोखाधड़ी शिक्षकों पर मामला दर्ज कर लिया गया है। ज़्यादातर शिक्षक बहरे होने के कारण अभी यह क्लियर नहीं हो पा रहा है कि इनका प्रमाण पत्र सही है या गलत है, लेकिन सरकार इसके लिए कुछ न कुछ योजनाएं अवश्य लाएगी। जिन चयनित शिक्षकों पर मामला दर्ज हुआ है उनमें से पचास प्रतिशत से ज़्यादा शिक्षकों को बहरेपन की दिव्यांगता है, आसानी से पता नहीं लग सकती है। ये जो बहरेपन की दिव्यांगता ये आसानी से पता नहीं लग सकती है, इसलिए यह काम कम पकड़े गए हैं। इनका कहना है इस मामले में पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। आगे जो तथ्य सामने आएंगे और उनके आधार पर आगे पुलिस कार्रवाई कर रही है। राज सिंह चंदेल जे हैं एस एस पी ग्वालियर के। ऐसी ही जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे सबसे पहले आप तक जानकारी पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करें।